तो आज आपके सामने दो अलग-अलग साइज इसके बॉक्स रखें अलग-अलग डिजाइन्स में आज इसी की बात करेंगे सबसे पहले हम छोटे वाले साइज से स्टाइट करते हैं आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं आपको इसके डायमेंशन बता दो इसके डायमेंशन हैं 4 x 3 x 1 इंचेज हैं अंदर से आपको दिखा तो यह देखिए लाकी पैकेजिंग का बॉक्स हो गया अंदर इसमें फोल्डेबल छोटा सा कार्ड है वैल विशिस का वर बिट्वीन ब आप एक यह देख सकते हैं बॉक्स पर आपको गॉल्डन लीफ दिखेगी इन में कुछ बॉक्स पर आप देखेंगे फील होगा आपको जूवी प्रिंट और कुछ टैक्शर आवाज से आप जस्टिफा कर सकते हैं टैक्शर और गॉल्डन फॉलिंग आपको दो मिलेगी य गॉल्डन फॉलिंग और एक अलगी डिजाइन है इसके बाद हम इससे बड़े आले बॉक्स ही बात करते हैं जो यह पीछे हैं इनके मैं सबसे पहले आपको डाइमेंशन की बात करता हूं तो इसके डाइमेंशन से 5 x 4 x 1.5 इंचिस यह भी हैंडी बॉक्स है बहुती परफ वेल विशी फॉर ब्रदर और सिस्टर्स यह बॉक्स है इसमें भी आपको अलग अलग डिजाइन्स हमारे पास मिल जाएंगे देख सकते आप गॉल्डन फॉइलिंग कुछ बॉक्स पर गॉल्डन फॉइलिंग है कुछ बॉक्स पर फ्लॉरल प्रिंट्स हैं यह चीज है द बॉक्स की स्ट्रेंथ अच्छी है बिल्कुल आप देख सकते हैं बॉक्स मतलब बिल्कुल एक्जैक्ट एक्यूरेसी से बना हुआ है इसके बाद हम बात करते कुछ इन टाइप के टैग्स की और काइट्स यह जो आप टैग्स सामने देखने सबसे पहले इस टाइप में बुक की तरह फोल्ड हो जाते हैं इसमें एक मैटर आ जाता है और भाई और बहन के लिए एक छोटा सा क्यूट सा मैटर आ जाता है अंदर आप एक राम राखी और रोली चावल रख सकते हैं इस टाइप में एक बुक की तरह फोल्ड रहें उसके अलावा आप अपनी बॉक्स की पैकेजिंग में इस टाइप के कुछ राखी के टैग्स लगा सकते हैं आउटसाइड इंसाइड जहां भी आप रखना चाहते हैं या फिर इसको पेस्ट भी कर सकते हैं तो यह भी एक अपने आप में बहुत प्रजेंटेबल चीज लगती है यह आप अलग अलगता रहें के कार्ट देख सकते हैं तो जि लेकिए इस ट्रैप में जैसा कि मैंने आपको बताया था अंदर बुक की तरह फोल्ड हो जाएगा राम राकियो रोली चावल यह चीज इस तरह से पैक हो जाएगा सबसे फाइन कॉलिटी की सारी चीज़ें बॉक्स यह कार्ड्स यह टैग्स यह सारी चीज़ें ता भी अर नाम सेपने रक्षावंदन की पैकेजिंग में और भी अधर पैकेजिंग में आप इनको यूज कर सकते हैं थांक यू सो मच पर वाचिंग वीडियो और प्लीज गाइज दो लाइक और सब्सक्राइब आ चैनल थांक यू सो मच